देखिए क्लास का नाम मैथ का पेपर हुआ आज आपका morning shift का। तो इस वीडियो में आपको आंसर दिखाऊंगा, आप अपने आंसर मैच कर सकते हैं। आज आपका एग्जाम होना 15 मार्च 2024 को, ठीक है, morning shift का। तो इवनिंग वाले बच्चे इस पेपर को भैया देख लो, इसमें से आपको कितना आता है, कैसे आपकी प्रैक्टिस चल रही है, कैसे क्वेश्चंस आए हैं, और पूरा सोल्व करने की कोशिश करो। और मैं दो चार वीडियो आपको कमेंट बॉक्स में दे दूँगा, आप अपने जो है ना तैयारी और अच्छे से कर सकते हैं, ठीक है। तो फटाफट से स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए पहले जो क्वेश्चन का आंसर है वो रहेगा डी, ठीक है, दूसरे क्वेश्चन का रहेगा बी, ठीक है। तो अब देखिए दूसरे क्वेश्चन का आंसर है बी, ठीक है, तीसरे क्वेश्चन का ये आंसर है ए, ठीक है। उसके बाद चौथे क्वेश्चन का आंसर रहेगा सी, मैं यहाँ लगा देता हूँ। अभी थोड़ी देर बाद इसकी official answer key भी आ जाएगी, फिर आप अपने आंसर मैच कर सकते हैं, ठीक है। पांचवें क्वेश्चन देख लो, पांचवें क्वेश्चन का आंसर रहेगा डी, ठीक है। छठे का आंसर रहेगा ए, ठीक है। बाकी official answer key आ जाएगी तो उसमें आपको कंफर्म भी हो जाएगा, बाकी मैंने आपको दिखाई दी है। ये इंग्लिश मीडियम का सेक्शन रहेगा ए, ठीक है। मैंने आपको बताया कि पहले का जो रहेगा डी आंसर करेक्ट, ठीक है, दूसरे का बी है, तीसरे का ए है, चौथे का सी है, पांचवे का डी है, छठे का ए है, ठीक है। इतना हो गया। अब हिंदी मीडियम वाले देख लो, सातवें क्वेश्चन का आंसर ए है, आठवें का बी है, नौवें का बी है, दसवें का डी रहेगा, ग्यारहवें का सी नंबर है, बारहवें का बी नंबर है, ठीक है। अब खंड खा स्टार्ट हो रहा है, तो पहले मैं आपको इंग्लिश मीडियम में दिखा देता हूँ, देख लो। सातवें का ए है, आठवें का बी है, नौवें का बी है, दसवें का डी है, ग्यारहवें का सी है, बारहवें का बी है, ठीक है। अब ये सेक्शन बी है, तो सेक्शन बी आपको थोड़ा लंबा खींचे है क्योंकि दो ना जो है दो नंबर का, दो नंबर का है सेक्शन पहले क्वेश्चन का, ठीक है। पहला क्वेश्चन दो नंबर का है। इसके आंसर मैं आपको नेक्स्ट वीडियो पार्ट टू में प्रोवाइड करूंगा, ठीक है। अगर official answer key आ जाएगी तो आपको तो पूरे के पूरे आंसर के साथ दिखा दूंगा, ठीक है। पेपर आपका कैसा गया मॉर्निंग वाले बच्चे फटाफट से बता दो। पेपर इजी आया था हार्ड आया था? ज़्यादातर बच्चों से बात हुई है तो वो कह रहे हैं पेपर थोड़ा टफ था। बाकी आपको कैसा लगता है तो ज़रूर बताना, टफ ही था या आपके लिए सब कुछ इजी है, ठीक है, ज़रूर बताना, ठीक है। इवनिंग वाले बच्चे भैया पेपर देख लो, बहुत इंपॉर्टेंट पेपर है आपके लिए। सेम क्वेश्चन नहीं आएंगे बट प्रैक्टिस आपकी कैसी चल रही है आपको पता चल जाएगा इस पेपर को देखकर, क्योंकि Final term का पेपर है और आपको बहुत फ़ायदा मिलता है। morning shift का एक दिन पहले पेपर हो जाता था। पहले क्या होता था, morning shift का मॉर्निंग में होता था, इवनिंग में होता था फिर आपका, तो आपको इतना टाइम नहीं मिल पाता था। अब ये आपको समझ लो पूरा दिन मिलता है, पूरे दिन में आप बहुत कुछ कर सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। मिलते जुलते क्वेश्चंस भी आ सकते हैं बट सेम नहीं आते, ठीक है ना। तो ये फटाफट से देख लो, पंद्रह क्वेश्चन है ये, ठीक है, सोलह क्वेश्चन है। अब ये लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है, ये हिंदी में इंग्लिश में। Thank you for watching.